Hello students, welcome to Magnet Brains Hindi medium. मैं लाली वर्मा, जी हाँ, आपकी हिंदी अध्यापिका लाली वर्मा की तरफ से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। स्वागत करने के साथ साथ ये आशा और प्रार्थना भी है कि आप जहां भी होंगे स्वस्थ होंगे, खुश होंगे, प्रसन्नचित होंगे, अपने आप का ख्याल रखते हुए पढ़ाई बहुत अच्छे से कर रहे होंगे। प्रिय विद्यार्थियों, हमने अपनी पाठ्य पुस्तक कक्षा बारहवीं की पाठ्य पुस्तक Digant भाग दो का पाठ पांच शुरू कर दिया है, जो भूषण, कवि भूषण द्वारा रचित कवित्त है। अब प्रीवियस Video देखा है, देखा है ना, जिसमें हमने कवि परिचय किया है, कविता की व्याख्या की है, साथ ही साथ Bihar BOARD सॉल्यूशंस भी हैं। आशा करती हूँ प्रीवियस वीडियोस देख लिए हैं, और जब प्रीवियस Video देख लिए हैं तो ये वाला Video आपके लिए बहुत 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 महत्वपूर्ण है। क्यों? क्योंकि ये है बहुविकल्पीय प्रश्न वाला Video, multiple choice questions, जिसमें प्रश्न रहता है एक, विकल्प रहते हैं चार, सही विकल्प को आपको चुनना है। तो चलिए भाई, मैंने तो अपना काम कर दिया है, अब आपकी बारी। तो चलते हैं पहले प्रश्न की ओर। पहला प्रश्न है, कवित्त के कवि कौन हैं? <laughs> कितने बच्चों ने जवाब दिया? वाह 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 वाह, कौन है? भूषण। अरे वाह, बिल्कुल सही जवाब है आप सभी का, बहुत बढ़िया। अगला, भूषण जी का जन्म कब हुआ था? अब बताओ जरा, कौन बताएगा? का दिया है 1617, खा दिया है 1613, गा दिया है 1614 और घ दिया है 1615। अब आप बताइए जरा कि जन्म कौन से सन में हुआ था? किसको याद है? हुआ तो था 1600 में ही, लेकिन कौन सा वर्ष था? 17, 13, 14, 15। बोलिए, किसने जवाब दिया? 1613। हम्म, चलो भाई आगे बढ़ते हैं। भूषण जी का निधन कब हुआ? 1714। जन्म कब हुआ ये देख लिया आपने, 1613। निधन कब हुआ? 1714, 1713, 1715 या 1716। उनका निधन हुआ 1715। 1613 से 1715 मतलब 102 वर्ष जिए। क्या बात है। भूषण जी का जन्म स्थान कहाँ है? तिकवापुर, कानपुर, उत्तर प्रदेश। खा वाराणसी, काशी में। गा इलाहाबाद, उत्तर प्रदेश, या फिर घ सिताब दियारा गांव, सारण। किसी को याद है? चलिए, तो पहला है तिकवापुर, कानपुर, उत्तर प्रदेश। क्या आपको लगता है कि ये सही है? यदि आपको लगता है तो बिल्कुल सही है। चलते हैं आगे।
भूषण जी के पिताजी का नाम क्या था? बोलो, सोचो, देखो। तो देखो, सोचो, बोलो। का है श्याम त्रिपाठी, खा रतन त्रिपाठी, गा चंद्रशेखर त्रिपाठी या घा रत्नाकर त्रिपाठी। क्या लग रहा है आपको, भूषण जी के पिताजी का नाम क्या होगा इनमें से? क्या था? उनके पिताजी का नाम था रत्नाकर त्रिपाठी। ठीक है, चलते हैं आगे। प्रश्न है, भूषण जी के प्रमुख आश्रयदाता कौन थे? बताइए कौन थे? का है छत्रपति शिवाजी, खा है साहू जी, गा है छत्रसाल अर्थात राजा छत्रसाल, और घा है उपर्युक्त सभी। तो भूषण जी के प्रमुख आश्रयदाता समझते हो बेटा, जिन्होंने उन्हें आश्रय दिया, जिन्होंने उन्हें अपना जीवन पालन पोषण करने के हेतु उन्हें अपने राज्य में रखा, आश्रय दिया। आश्रय देना मतलब सहायता करना। तो भूषण जी के प्रमुख आश्रयदाता कौन थे? छत्रपति शिवाजी, खा साहू जी, गा राजा छत्रसाल या घा उपर्युक्त सभी। उपर्युक्त सभी अर्थात भूषण जी ने छत्रपति शिवाजी की राज्य में भी अपना कार्य किया, साहू जी के भी में भी, छात्र राजा छत्रसाल के में भी, तो ये सब इनके आश्रयदाता कहलाते हैं। भूषण जी का उपनाम क्या है? उपनाम का है शिवाजी, खा है साहू जी, गा बापू या फिर भूषण ही था। हाँ बोलो, क्या भूषण ही था? भूषण से ही जानते थे। अच्छा, भूषण जी को कवि भूषण की उपाधि किसने दी? अब नाम उपनाम भूषण, लेकिन फिर उनको कवि भूषण किसने उपाधि दी? उसके पश्चात वे कवि भूषण के रूप में जाने लगे, जाने पहचाने जाने लगे, पहचाने जाने लगे। कहा है छत्रपति शिवाजी ने उनको कवि भूषण की उपाधि दी, या फिर खा राजा छत्रसाल ने उन्हें भूषण की उपाधि दी, कवि भूषण की, या फिर गा राजा रुद्र शाह सोलंकी राजा, क्या उन्होंने कवि भूषण की उपाधि दी, या फिर घा है उपर्युक्त में से किसी ने नहीं? किसी ने तो दी है भूषण को कवि भूषण। किसका लगता है आपको, ए बी सी या डी?
किसी को ए लग रहा है क्या, किसी को बी? तो कवि भूषण की उपाधि उनको राजा रुद्र शाह अर्थात सोलंकी राजा ने दी। भूषण जी के भाई के रूप में कौन जाने जाते हैं? का चिंतामणि त्रिपाठी भाई के रूप में, गा मतीराम भूषण, गा उपर्युक्त दोनों, या फिर घा उपर्युक्त में से कोई नहीं। क्या लग रहा है आपको? क्या दोनों आपको लग रहा है? गा <laughs> बिल्कुल सही लग रहा है आपको। त्रिपाठी आपको पता ही है कि उनके पिताजी त्रिपाठी लिखते थे, मतीराम भूषण जो भूषण के नाम के साथ उनका जुड़ा हुआ है, तो चिंतामणि त्रिपाठी और मतीराम भूषण दोनों ही भूषण जी के भाई के रूप में जाने जाते हैं। कौन कौन? मतीराम भूषण, चिंतामणि त्रिपाठी। अगला, भूषण जी की किस कृति में छत्रपति शिवाजी की वीरता का बखान है? कौन सी कृति है भूषण जी की जिसमें उनकी वीरता का बखान है? का शिवा बावनी, खा छत्रपति बावनी, गा छत्रसाल बावनी, या फिर उपर्युक्त कोई नहीं है। तो इन्हीं में से कौन कौन है? शिवा बावनी, छत्रपति बावनी, छत्रसाल बावनी, जिसमें शिवाजी की वीरता का वर्णन है, याद रखना है। तो शिवाजी की वीरता का वर्णन है शिवा बावनी, ठीक है, जिसमें वीर शिवाजी की वीरता का वर्णन है। भूषण हिंदी कविता में किस काल के एक प्रसिद्ध कवि हैं? किस काल के? का आधुनिक काल, खा रीति काल, गा मध्यकाल या घा भक्ति काल। तो देखो, आधुनिक काल के तो वे थे नहीं, भक्ति काल के भी नहीं थे, अब बचा रीति काल और मध्यकाल, तो मध्यकाल के भी नहीं थे, अर्थात रीति काल के थे क्या? देखते हैं सही जवाब, बहुत बढ़िया, आप जीत गए। <laughs> सही जवाब जीत गए आप। अगला, कौन जाति स्वाभिमान, आत्म गौरव, शौर्य और पराक्रम के कवि हैं? का शमशेर बहादुर सिंह। सबसे पहले आप देखिए कि जाति का स्वाभिमान, आत्म गौरव, शौर्य और पराक्रम के कवि माने जाते हैं। पहला है शमशेर बहादुर सिंह, दूसरे हैं जयशंकर प्रसाद, तीसरे हैं रहीम और चौथे हैं भूषण। भूषण पक्का लॉक कर दूं? चलो चेक करते हैं। वाह, बहुत बढ़िया, अच्छा उत्तर दिया है आपने। अगला प्रश्न, भूषण कैसे कवि हैं? ऑप्शंस हैं प्रीतिबद्ध आचार्य कवि, प्रीतिबद्ध आचार्य कवि, खा रीतिबद्ध आचार्य कवि, ग भक्तिबद्ध आचार्य कवि, या फिर उपर्युक्त में से कोई नहीं। तो कवि भूषण हैं रीतिबद्ध आचार्य कवि, क्योंकि वे रीति काल के ही हैं। रीति काल की प्रधानता थी। इसमें से जब भी रीति काल का वर्णन किया जाता है तो रीति काल में एक प्रमुख रस की प्रधानता थी। आप बता दो जरा कौन सा था? विकल्प है का है वीभत्स रस, खा है वीर रस, गा है श्रृंगार रस और घा है करुण रस। रीति काल में किस रस की प्रधानता थी? अर्थात रीति काल की प्रधानता जो भी रचनाकार थे वो इनमें से किस पर अधिक रूप से या प्रधानता के रूप में रचना करते थे? श्रृंगार रस। अब सुनो मेरी बात, तो यहाँ पर जब भूषण जी का नाम आता है तो सब कहते हैं कि उन्होंने तो वीर रस की रचना की है। सही कहा आपने। तो श्रृंगार रस अर्थात प्रेम, ठीक, नायक नायिका, प्रेमी प्रेमिका, ठीक है, यहाँ पर वर्णन किया जाता था इस काल में। लेकिन वीर रस को भूषण जी ने बहुत ही सुंदर तरीके से लिखा, तभी तो उनको कहा जाता है ये आत्मा की स्वतंत्रता से लिखते हैं, ठीक है। अगला, भूषण जी के कवित्व में किसकी शौर्य का बखान है? किसके शौर्य का बखान है? का छत्रसाल, खा छत्रपति शिवाजी, गा उपर्युक्त दोनों, या घा इनमें से कोई नहीं। तो भूषण जी कवित्व में छत्रपति शिवाजी, बिल्कुल सही जवाब। हो, वो इसलिए कि शिवाजी को छत्रसाल भी कहा जाता है, छत्रपति शिवाजी भी, इसलिए यही आंसर सही है। ऐसी गलती गलती से भी मत करना, ऐसी भूल भूल कर भी मत करना। अगला, इंद्र जिमी जंभ पर बाणव ज्यों अमन पर किन की पंक्ति है? तो ये तो है का भूषण, खा जायसी, गा सूरदास, घा नाभादास। तो ये भूषण की है क्योंकि ये वीर रस से ओतप्रोत है।
निकसत म्यान में ये मयूख प्रलय भानु कैसी, जब मयान से निकलती है तो भानु अर्थात सूर्य की किरणों के समान चमक उठती है। किसकी पंक्ति है? का जायसी, खा सूरदास, गा नाभादास या भूषण। तो ये है भूषण की। हम्म। कवि भूषण का प्रथम कवित्त किस ऐतिहासिक पुरुष से संबंधित है? का शिवाजी, खा रंजीत सिंह, गा छत्रसाल या घा अलादीन। तो ये है बात शिवाजी से संबंधित। छत्रसाल दशक के रचनाकाल हैं, रचनाकार हैं। का भूषण, खा जायसी, गा सूरदास, घा तुलसीदास। तो वे हैं भूषण। कवित्त के प्रथम पद में कौन सा रस है? प्रथम पद की बात की गई है। का है श्रृंगार रस, खा है वीर रस, गा है वीभत्स रस या फिर करुण। देखो यहां पर मैं आपको बता दूं, इसमें होता है प्रेम का वर्णन, इसमें होता है वीरता का वर्णन, इसमें होता है घृणा का वर्णन और इसमें होता है दया या करुणा का वर्णन। तो अब आप हमें बताइए, जी हाँ हमें ही बताइए कि कवित्त के प्रथम पद में प्रेम का वर्णन हुआ है या वीरता का वर्णन हुआ है या अच्छी घृणा का वर्णन हुआ है या फिर दया या करुणा का। प्रथम पद की बात पूछी है। हम्म? प्रथम पद में वीरता का वर्णन हुआ है, वीर रस की प्रधानता आई है, याद रख लेना, कभी भूलना नहीं। भूषण के कवित्व में, प्रथम कवित्व में वीर रस का वर्णन हुआ है। कविता के द्वितीय पद में किस रस की अभिव्यंजना हुई? अभी प्रथम रस में, प्रथम पद में क्या हुआ? वीर रस। तो द्वितीय उसमें क्या है? श्रृंगार रस, करुण रस, वीभत्स रस या वीर रस। तो प्रथम तो वीर था, लेकिन जो द्वितीय है उसमें वीभत्स रस, चारों तरफ मुंड कटे हुए पड़े हैं, ऐसा अजीब वाला घृणा, ओ ऐसा जिसे देखकर एकदम आत्मा दहल उठे, वो वीभत्स होता है। तो जब उनकी तलवार का जहां वर्णन किया है ना, उसमें वीभत्स रस आया है। लागती लपकी कंठ बैरन की नागनिसी में कौन सा अलंकार है? लागती लपकी, ला ला वर्ण हुआ ना रिपीट, अनुप्रास। हम्म। भूषण रीति काव्य की किस धारा के कवि हैं? रीति मुक्त धारा, रीति युक्त धारा, सगुण धारा या निर्गुण? सगुण और निर्गुण तो आएंगे नहीं, क्योंकि सगुण में तुलसीदास जी का सबसे पहले नाम आता है, निर्गुण में कबीरदास जी का सबसे पहले नाम आता है। तो रीति मुक्त थे या रीति युक्त थे? रीति मुक्त मतलब रीति प्रेम के बिना लिखा है या प्रेम के साथ लिखा है। तो वे आते हैं रीति मुक्त धारा, क्योंकि उन्होंने वीरता का बखान किया है, प्रेम का नहीं। भूषण की रचना किस पद्धति की है? का मुक्तक पद्धति, खा दोहा पद्धति, गा सोरठा पद्धति या फिर इनमें से सभी। तो भूषण की जो पद्धति है वो मुक्तक पद्धति है। शिवाजी की तुलना भूषण ने किससे की है? का इंद्र, खा राम, गा परशुराम, उपरोक्त सभी। तो सभी से की है उन्होंने तो। हम्म। छत्रसाल की तलवार कैसी है? का सूर्य की तेज किरणों के समान, खा टूटी हुई, गा मुड़ी हुई, तिरछी। ना ना टूटी हुई है, ना मुड़ी हुई है, ना तिरछी, वो तो है सूर्य की तेज किरणों के समान। अगला, भूषण को भूषण की उपाधि किसने दी? खा का है छत्रपति शिवाजी ने, गा महाराज छत्रसाल ने, गा राजा रुद्र शाह ने या औरंगजेब ने? तो राजा रुद्र शाह ने। भूषण का अर्थ क्या होता है? शेर, हाथी, मलेच्छ या पानी? तो शेर होगा भूषण का अर्थ। अंब का अर्थ क्या है? का शेर, खा हाथी, गा मलेच्छ या पानी। तो अंब का अर्थ होता है पानी। शिवाजी का राज किस पर है? मलेच्छ पर, इंद्र पर, कामदेव पर या बादल पर? तो शिवाजी का राज है मलेच्छ पर। अगला, रति के पति कौन है? कामदेव, बादल, परशुराम या इंद्र? तो रति के पति हैं कामदेव, ठीक है। शिव का राज किस पर है? शिव का बादल, खा कैलाश, गा कामदेव या घा परशुराम। तो शिव का राज बताया है कामदेव पर, जो स्वयं कामदेव सबको जो अपने वश में करते हैं, शिव का राज कामदेव पर है। यस, बहुत बढ़िया, तालियां बजाइए अपने लिए, क्योंकि आपने ध्यानपूर्वक सुने हैं सभी वस्तुनिष्ठ प्रश्न जो कि हर एक परीक्षा में बहुत अहम भूमिका निभाते हैं। तो मेरे प्यारे विद्यार्थियों, इसी तरह से बने रहिएगा magnet brains Hindi medium के साथ और पढ़ते रहिए आगे की और चैप्टर्स। हम मिलते हैं Next Video में। स्वस्थ रहिए, खुश रहिए, bye bye, thank you so much.